राहुल के गुरू सैम पित्रोदा ने हाल ही में एक इंटर्व्यू में कहा कि मंदिर बनाने से जॉब्स नहीं पैदा होती है इनके ये बात केवल इनके हिंदू आस्ता का विरोध ही नहीं बताती है बलकि ये सनातन धर्म और हिंडों के लिए कॉंग्रेसी एकोसिस्टम की नफरत को भी दर्शाता है यहीं नहीं ये इनकी रोजगार प्रदाल करने में धार्वि परेटन की महत्व की समझ की कमी को भी दर्शाता है ये एक ऐसा शेत्र है जो अर्फिवस्टा को बूस कर सकता है लेके कॉग्रेसी चम्चो ने मंदिरों पर सवार उठाया है तो जान लीजिए पिये मोदिरे जिन मंदिरों का जिर्ड़तार कराया है वो मंदिर देश की अर्फिवस्टा में क्या योगतान दे रहे है जबकि नोकारपन के बाद इनकी संक्या 2 लाग प्रतिदिन हो गई है वारारसी के डियेवी पीजी कॉलिज की ओर से कराए गए आफ्टिक सर्वेश्टन की रिपोर्ट में ये बात सामनी आई है कि 7,21-22 के दौरान 34.18 प्रतिशत रोजगार बढ़ा यही रही होटलों की आई में 65 पीज़दी कांदारों की आई में 47 पीज़दी करीब इर इश्चा चालकों की आई में 30 पीज़दी की वृद्धी हुई है काशी मिश्विनात मंदिर की तरह महा कालेश्वर मंदिर के जिर्ण उधार के बाद ग्याती अर्फिवस्ता को भी पंक लग गए हैं। मंदिर समीटी के मताबिक सितंबर 2022 तक यहां रोजाना 15,000 शर्दालू ही पहुच से पे जिनकी संक्या अब बढ़कर 1.25 लाग से डेड़ लाग पर पहुच गई है। शर्दालू की पसंदीदा जगाओं में से एक बन गई है। इस वज़ा से साथ 2022 के सीजन में यहां के गरीब घोडा, खचर और डोली वारों ने 101.34 करोड रुपे का करुबार किया था। यही नई हेलिकॉप्टर सेवा प्रदाता टंपरियों ने किदाना धाम से 75.4 करोड रुपे से जादा की कमाई की थी। शर्धालू की वज़ा से होटल मालिकों और दुकानदारों की तो मौश हो रही थी। साथ ही राजे सरकार को भी गारियों की पार्किंज से अच्छी आई हुई। सीतापूर अर्शोन प्रियाग पार्किंज से उत्राघंड सरकार को लगप 75 लाख रुपे का राजस्च मिला था। क्यों बढ़ रहे हैं इन मंदिरों में शर्धालू की संक्या अचानक से बढ़ जाना कोई जादू नहीं है। मोधी सरकार ने जिरोधार का काम सिर्फ पेपर पर नहीं किया उसे जमीन सर पर उतारा है। सरकार ने इन मंदिरों की दर्शन करने वाले शर्धालू के लिए यात्रा को सुगम बना दिया। विबिन शेहरों से यहां जाने वाली हाई स्पीड ट्रेनों के रूट को जूट दिया है। हाई स्पीड बने भार ट्रेन से काशिफ विश्मनाद और वैश्टो देवी के दर्शन के ये जा सकती है। यही नई मोदी सरकार जम्मू में नए एरपोर्ट दनाने की यूजना पर काम कर रही है जिसमें कट्रा को प्राथ्विक्ता दी जाएगी। कट्रा में हवाई अड़ा बनने की वज़ा से यात्रा और आसान हो जाएगी। जहीं नहीं सरक मार्क से आने वाले शर्धालू के लिए नए एक्सप्रेस में बनाए है जिसकी बज़ा से दिनों का सफ़र घंटों में देन होता है मोदी जी के पास ये समझने का वीजन है कि हमारी विरासत को समरक्षित करना और उसे दिखाना केवल हमारे हिंदू भारती सम्विता से सरातंग गौरफ के लिए जरूरी नहीं है बलकि इससे हमारी अर्थ विवस्ता को भी अत्यदिक बढ़ावा मिलता है